Hello friends, आज हम सुंदर बेबी फ्रॉक बनाएंगे। ये अम्ब्रेला बेबी फ्रॉक है। मैं ये बेबी फ्रॉक बचे हुए कपड़े से बना रही हूँ। इसमें से मैंने एक कुर्ती पहले कट कर लिया था, इसलिए ये साइड का जो बचा हुआ कपड़ा है उससे हम एक अच्छी सी बेबी के लिए फ्रॉक बनाएंगे। ये देखिए, ऐसे डबल कपड़ा लेना है और फिर डबल कपड़े को फोल्ड कर कर ऐसे हमें चार बार फोल्ड कर देना है और फिर ऐसे क्रॉस में फोल्ड करना है, क्योंकि हमें अम्ब्रेला घेर कटिंग करना है तो हमें ऐसे क्रॉस में फोल्डिंग करना होगा। ऐसे हमें ये देखिए, मैं 3 साल के लिए बच्चे के लिए बना रही हूँ। 7-7 इंच पर ऐसे मार्किंग कर कर हमें ऐसे राउंड शेप दे देना है। और ऐसे राउंड में अब इसका कमर मैंने 20 रखा है, इसलिए ऐसे 5 इंच तक ऐसा हम, और जो साइड का जो ये आधा इंच का कपड़ा है ये सिलाई के लिए चला जाएंगे, जो साइड से हमें सिलाई लगानी होगी उसमें उसके लिए। और जैसे हमने ऊपर से राउंड में लिया था ना 7-7 इंच, वैसे ही हमें नीचे से 11.5 इंच से ऐसे लेना है और हमारे घेर कटिंग कर देना है ऐसे, और ऐसे राउंड में कट कर देना है। अम्ब्रेला घेर है तो ऐसे राउंड में कट करना पड़ेगा। ऐसे हमें दोनों साइड से ऐसे कट कर देना है। मैं ये डबल घेर का फ्रॉक बना रही हूँ, इसलिए चार घेर लेंगे, 2 आगे और 2 पीछे। जैसे हम सिंगल फ्रॉक का सिंगल घेर में बनाते हैं तो हमें कोई 4 की नहीं, सिर्फ आगे पीछे 2 की ही ज़रूरत पड़ेगी, और ये डबल का बना रही हूँ इसलिए 4 लगेंगे। और जो ऊपर का जो पार्ट है उसे हम थोड़ा सा छोटा कर देंगे तो ऐसा अच्छे से अलग सा अलग कोई design लगेगा। इसलिए ऐसे अंदर से उसको शेप देकर जो ऊपर का पार्ट है उसे हमें ऐसे कट कर देना है। ये देखिए मैंने किस तरह से शेप दिया है अंदर की तरफ, और ये एक्स्ट्रा जो अंदर का जो कपड़ा है वो हमें काट देना है, तो ऐसे अलग सा design लगेगा। अम्ब्रेला फ्रॉक तो नॉर्मली है और ये अलग से कोई design, अम्ब्रेला में ही अलग से design अच्छा लगेगा। बच्चों को बहुत अच्छा लगता है ऐसे न्यू अलग अलग पैटर्न। चलिए तो अब हम ऊपर का जो पार्ट है वो कटिंग करके, नीचे के घेर में तो हमने डबल घेर डाला है तो अस्तर की इतनी ज़रूरत नहीं है। ऊपर के पार्ट में हम अस्तर डालेंगे। ऐसे डबल कपड़ा लेना है और फिर उसे ऐसे फोल्ड कर देना है।
3 साल की बच्ची के लिए है। सीधी से नीचे से लाइन लगा देनी है तो ऊपर नीचे कपड़ा वो कटिंग में चला जाएगा। 5 इंच ऐसे शोल्डर लेना है, सीधी लाइन लगाकर 5 इंच पे शोल्डर लेना है। गले का 2 इंच पर ऐसे मार्किंग करना है और आर्म होल लेना है हमें 5 इंच और ऐसे छाती की चौड़ाई डालनी है। गले का माप ले लीजिए पहले 4 इंच का आगे का गला, पीछे हमें छोटा ही रखना है। पहले हम आगे का गले का ही मार्किंग करेंगे। छाती के लिए हमें 6.5 और ऐसे प्लस 1 इंच मैंने लिया है और नीचे कमर की तरफ ही भी उतना ही माप रखना है, सीधी सी लाइन लगा देनी है। Baby frok है इसलिए छोटे बच्चों को ज़्यादा 2 शेप देने की ज़रूरत नहीं, एक ही आर्म होल को शेप देंगे हम और ऐसे कटिंग कर देना है। गले का ऐसे मार्किंग पर हम छोटा सा कट मार देंगे, फिर पीछे गला उसी मार्किंग पर हम कट करेंगे। ये फ्रंट पार्ट हो गया। फ्रंट पार्ट का नेक कैसे काट देंगे 4 इंच और पीछे के नेक को 2 इंच हम पीछे का नेक रखेंगे और बीच में से कट कर देंगे। पहले गला कट कर दीजिए, फिर बीच में से ऐसे कट कर देंगे। जो हमें यहाँ जिप लगा सकते हैं या बटन भी लगा सकते हैं, मैं यहाँ बटन लगाऊंगी। ये दोनों पार्ट कटिंग हो गए। अब हम यही पार्ट हम ऊपर के पार्ट पर सेम रखकर ऐसे कट कर देंगे। यही पार्ट वही जो अपना फ्रंट कपड़ा है उसी पर रखकर ऐसे सेम काट देना है, बिल्कुल एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा कुछ नहीं रखना है। पहले फ्रंट कट कर देंगे। ये देखिए मैंने काट दिया है फ्रंट और बैक साइड का भी कट कर दिया है। अब मैंने स्लीव्स तो लगाया नहीं, स्लीवलेस ही है फ्रॉक, इसलिए स्लीव्स की तो ज़रूरत पड़ेगी नहीं। ये हम बेल्ट का कटिंग करेंगे। ये बचा हुआ जो कपड़ा है उसमें से ही मैं बेल्ट एडजस्ट करके निकाल रही हूँ। इसका मैंने कोई माप नहीं लिया है, अंदाज से ही निकाल रही हूँ। और जो बेल्ट होता है उसके जो लास्ट कोना होता है उस पर हमें ऐसे क्रॉस शेप देना होता है। देखिए मैंने ऐसे बेल्ट निकाल दिया है बचा हुआ कपड़े से ही। चलो तो अब हमने कटिंग तो हमारा हो गया है। चलो हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। पहले हम घेर बना देंगे। ये देखिए जो हमारा ऊपर का जो घेर है, जो मैंने थोड़ा कट लगाकर काट दिया था एक साइड से क्रॉस में, उसे हम साइड से जोड़ देंगे। दोनों ही घेर को हमें साइड से जोड़ देना है। साइड की सिलाई लगा देनी है।
ये देखिए इधर मैंने ये नीचे के साइड का भी लगा दिया है और ऊपर के साइड के भी घेर की दोनों की साइड की सिलाई लगा दी। अभी हम ऊपर का जो घेर है वो पहले लेंगे और उसको थोड़ा थोड़ा फोल्ड कर देंगे, पाव पाव इंच सामने की तरफ से, मतलब फ्रंट साइड से जो भाग जो पार्ट हमारा सामने आने वाला है उसी तरफ से हम इसे फोल्ड कर देंगे। और फोल्ड कर कर उस पर हम लेस लगाएंगे, इसलिए वो दिखाई नहीं देगा। ये देखिए मैंने कैसे फोल्ड कर दिया है। अब इस पर मैंने ये सिल्वर कलर की लेस लिया है, मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाती है, आप कोई भी ले सकती है आपके पसंद की। ऐसे लेस लगा देनी है इस पर। लेस लगाने से फ्रॉक को अलग ही लुक आता है। ऐसे पूरा लेस पूरे घेर पर हमें ये पूरी लेस लगा देनी है। ये देखिए मैंने लगा ली। एक साइड से कम है तो ऐसे क्रॉस में दिखाई देगा हमें। और ये जो हमारा दूसरा घेर है उस घेर पर हम ये घेर ऐसे अटैच कर देंगे। ये घेर रखकर फिर वो अंदर डालेंगे तो वो अंदर से आएगा। और ऐसे देखिए मैं कैसे कर रही हूँ, ऐसे ही वो अंदर से डालकर सिलाई के जो साइड का सिलाई है उस पर सिलाई के ऊपर सिलाई रखनी है हमें। और ऐसे घेर को हम ऊपर से ऐसे सिलाई मार देंगे तो दोनों अटैच हो जाएंगे। ऐसे एक को एक जोड़ देना है। घेर को ऐसे सिलाई लगा देनी है। ये देखिए मैंने ऐसे घेर को सिलाई लगा दिया और ये देखिए घेर कैसा लग रहा है हमारा। ऐसे एक साइड से हमने इसको लेस लगाई है क्रॉस में, थोड़ा अलग है नया पैटर्न कुछ। अब ये हम ऊपर का जो पार्ट है वो बनाएंगे। पहले हम अस्तर का है वो अस्तर का शोल्डर जोड़ देंगे, अस्तर का फ्रंट पार्ट रखेंगे और ऐसे बैक पार्ट रखकर शोल्डर जोड़ देंगे, सिर्फ शोल्डर ही जोड़ना है। ये देखिए मैंने शोल्डर जोड़ दिया है। अब हमें जो हमारा मेन कपड़ा है उसका भी शोल्डर जोड़ देंगे। फ्रंट पार्ट रखकर बैक पार्ट ऊपर रखकर ऐसे शोल्डर जोड़ दिया है। देखिए मैंने जोड़ दिया। अब ये हमारा फ्रंट पार्ट है, ऐसे खोलकर उसके ऊपर अस्तर का कपड़ा रखेंगे और सब तरफ से अंदर से स्टिचिंग लगाएंगे, पूरी सिलाई अंदर से लगाएंगे। ये देखिए मैंने कैसे रखा है अस्तर का कपड़ा ऊपर, शोल्डर पहले ही हमने जोड़ दिया है। एक तरफ से हम स्टार्ट करेंगे और नेक पूरा कवर करके दूसरी तरफ से हम उस सिलाई को निकालेंगे। नेक पर भी पूरी सिलाई लगा देंगे। ये मैंने दूसरी तरफ से एंड कर दिया है। इस सिलाई को पूरा नेक पर घुमाकर दूसरी तरफ से एंड कर दिया। अब हम वैसे ही आर्म होल पर भी सिलाई लगा देंगे। दोनों तरफ के आर्म होल को ऐसे सिल देंगे। देखिए मैंने दोनों तरफ से भी सिलाई लगा दिया है और नेक को भी कर। अब हमें एक कोना ऐसे अस्तर का लेना है और दूसरी तरफ से उसे अंदर की तरफ हाथ डालकर ऐसे सीधा करना है। पूरी सिलाई हमारी अंदर चली जाएंगी। देखिए मैं कैसा कर रही हूँ, ऐसे निकालना है। दूसरी तरफ से भी हमें वही टेक्निक इस्तेमाल करनी है और उसी तरीके से हमें दूसरे तरफ भी से भी कोना बाहर निकालना है। तो हमारा पूरा फ्रॉक की जो सिलाई हमने लगाई है पूरी अंदर की तरफ चली जाएंगी, एक भी सिलाई बाहर नहीं दिखेंगी। देखिए ऐसे कर देना। आर्म होल की भी सिलाई अंदर चली गई और नेक की भी सिलाई अंदर चली गई। अभी हमें अस्तर और जो ऊपर का कपड़ा है वो अटैच कर देंगे तो ऊपर नीचे कभी खसकेगा नहीं। ये मैंने टक्स के लिए थोड़ा सा कट मारा है। आगे की तरफ कर टक्स लेंगे तो थोड़ा शेप अच्छा दिखता है, नहीं भी ले तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर लेंगे तो अच्छा लगता है। देखिए हमें ऐसे छोटा सा टक्स लगाना है, मामूली, क्योंकि छोटी बच्ची है तो ज़्यादा टक्स की ज़रूरत नहीं है। छोटा सा एकदम 0.25 इंच पे टक्स लगाना है। ऐसे मैं इस कमर पर लेस लगा रही हूँ। सिलाई के लिए जो सिलाई मार्जिन आधा इंच छोड़ रही हूँ और ऊपर की थोड़ा ऊपर रखकर लेस लगा रही हूँ। नीचे जो हम घेर अटैच करेंगे तो सिलाई में कपड़े के लिए छोड़ रही हूँ। ये देखिए हम पहले बेल्ट बनाएंगे। उल्टी तरफ से ऐसे हमें सीना है पहले। ये बेल्ट अब हमें सीधा करना है। ये देखिए मैंने स्क्रू ड्राइवर की मदद से ये बेल्ट को सीधा कर लिया है और अब हमें साइड की सिलाई लगा देनी है। बेल्ट जो कमर की हमने लेस लगाई थी उसके ऊपर ही हमें बेल्ट रख देना है और ऐसे सिलाई लगा देनी है साइड की।
दोनों तरफ से बेल्ट लगा दीजिए। दोनों तरफ से मैंने सिलाई लगा दी है। ये हुक का मैंने पहले से ही थोड़ा सा टच करके रखा, सिर्फ एक नॉर्मल थोड़ा सा टच किया है, तो हमें घेर नीचे या घेर लगाते वक्त आसानी हो इसलिए ये घेर हमें ऐसे सिर्फ सिलाई के जो साइड का सिलाई है उस सिलाई के ऊपर सिलाई रखकर ऐसे घेर पूरा पूरा राउंड में सिलाई लगा देनी है। मुनिया, ये देखिए मैंने पूरा घेर उस पर लगा दिया है, घेर अटैच कर दिया है। ये हमारा Baby frok रेडी हो गया है। सिर्फ हमें नीचे की तरफ से फ्रिल लगाना है, फिर हमारा Baby frok रेडी हो जाएगा। ऐसे हमें नीचे से कमर पे हमने पूरा सिल लिया। ये मैंने नेट का कपड़ा लिया है और वो नेट के कपड़े को एक साइड से फोल्ड कर दिया है और जो हमें जॉइंट कर देना है, जो हम ऐसे नेट की पट्टी निकालेंगे 3-3 इंच की, तो जो ज़्यादा पट्टियाँ होंगी तो उसे हम जो जॉइंट भी कर सकते हैं। एक साइड से मैंने पहले से ही फोल्ड करके रखा है और फिर हमें ऐसे बारीक बारीक चुन लेकर पूरे घेर पर लगा देना है। जितना हमारा घेर है उससे हमें डबल पट्टी रखनी है। देखिए मैंने बारीक बारीक चुन ली है एकदम। पूरे घेर में हमें ऐसे बारीक बारीक चुन लेकर ये पट्टी लगा देनी है। ये देखिए मैंने पूरे घेर को लगा दी है। और फिर हमें ये जो फोल्ड किया हुआ कपड़ा वो अंदर की तरफ रखकर ऐसे उसके ऊपर फिनिशिंग के लिए एक सिलाई लगानी है। ध्यान से देखिए मैंने कहाँ से सिलाई लगाई है। पूरा कपड़ा जो नीचे से वो अंदर की तरफ रखा है, जो बाहर बिल्कुल भी ना दिखे, क्योंकि हम नेट का कपड़ा यूज़ कर रहे हैं तो हमें बाहर बिल्कुल भी नहीं दिखनी चाहिए जो कपड़ा हमारा सिया हुआ अंदर से।
मैंने पूरी सिलाई ऐसे अंदर की तरफ लगाई है, अंदर की तरफ फोल्ड कर कर और एकदम नज़दीक से ऐसे हमने पूरी तरह लगा देना है। ये हमारा Baby frok एकदम रेडी हो गया है।